रोल। हम्म। अ, नील, अ, आप अपनी जर्नी किस तरह से देखते हो और आपका पहला रिएक्शन क्या था जब आपको मालूम पड़ा आप घर से निकलने वाले हो?
मेरी जर्नी बहुत खूबसूरत रही है मेरे नज़रिए से। आ, मैं बहुत खुश था जब मैं इस घर में एंटर हुआ। बहुत सारी चीज़ें सीखने मिली, जैसे कि रिश्ते क्या होते हैं, रिश्ते की बुनियाद क्या होती है, उसके इम्पोर्टेंस क्या होते हैं, किस किस तरह से एक इंसान को परखा जाता है, ये सब चीज़ें सीखी तो काफ़ी कुछ सीखने मिला। इमोशनल जर्नी थी, बहुत खुशनुमा जर्नी थी। एंड फाइनली जब मैं आ, मेरा नाम लिया गया तो एक एक्सेप्टेंस था, क्योंकि एक फॉर्मेट है, किसी ना किसी दिन किसी कब कभी ना कभी किसी को जाना ही है, तो उस वक्त मेरा नाम लिखा था तो एक्सेप्टेंस था। It was not कि हाँ मैं चला गया, ऐसा नहीं था कुछ भी। सो, um, एक इमोशनल होना ज़रूरी नहीं है कि मैं रोऊँ, इमोशनल होना खुश भी हो सकता है। तो बहुत ज़्यादा खुश खुशी थी, बहुत ज़्यादा ग्रेटफुलनेस था मेरे अंदर। एंड uh, मैं बिग बॉस का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे मौका दिया इस शो में आने का।
जी। अ, नील, जब ऐश्वर्या घर में थी तो कहीं ना कहीं आपका, लोगों को ऐसा लगता था आपका गेम कमज़ोर पड़ रहा है, लेकिन जब अ, ऐश्वर्या बाहर आ गई, अ, तो आपका मन नहीं लगता था, हम आपको टीवी में ज़्यादा देख नहीं पाए उस समय, तो इसके पीछे का क्या वजह हो सकता है?
ओके। पहली बात तो एडिटिंग मेरे हाथ में नहीं है कि क्या दिखा क्या नहीं दिखा।
जी।
दूसरी बात, मुझे पता है मैं वहाँ क्या कर रहा था, तो I I genuinely don't know what has been shown, what has not been shown. And अगर आप कह रहे हैं कमज़ोर लगी तो ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है, जिससे ज़रूरी नहीं है कि मैं वाकिफ़ रखूँ या सलमान सर वाकिफ़ रखें, क्योंकि उन्होंने और बिग बॉस ने तो मेरे एफ़र्ट्स और मेरे uh, मेरे गेम को सराहा है और एक्नॉलेजमेंट दी है। सो, मैं उनका फॉरएवर ग्रेटफुल रहूँगा कि उन्होंने मुझे एक्नॉलेजमेंट दी। एंड सेकेंड ऑफ ऑल, हाँ बस I think मेरा जवाब इतना ही है, देने की ज़रूरत नहीं है।
अ, विक्की जिस तरह से अंकिता को ट्रीट करते थे, उन्होंने तो अंकिता के ऊपर हाथ भी उठा दिया। उनके बारे में?
हाथ उठाया, मारा नहीं है, उठाया है, तो क्लैरिटी उसमें रखते हैं।
जी, आप की क्या कहना चाहेंगे उनके बारे में?
एंड सरासर गलत हरकत है ये, हालांकि मैंने वो विटनेस नहीं की है, बट जो मुझे बताया गया है और आप जब ये सवाल पूछ रहे हैं तो उसका मतलब आपने भी वो चीज़ देखी है। और अगर ये चीज़ किसी रिश्ते में आ रही है तो किसी भी रिश्ते में होना ये गलत ही है। सो मैं इसका समर्थन नहीं देता।
जी। अ, सब उम्मीद करते थे आप लास्ट तक जाने वाले हो, लास्ट तक दिखोगे लोगों को, लेकिन आप कहीं ना कहीं नहीं जा पाए, तो इस पे आपका क्या रिएक्शन है?
जी। ऑफ कोर्स मैं अपना दुख जाहिर करना चाहूँगा कि मुझे वो मौका नहीं मिला और शो का फॉर्मेट आड़े आ गया जहाँ डबल एविक्शन हो गया। अगर वो नहीं होता तो कहीं ना कहीं मैं आगे बढ़ सकता था। जो मैं जो मेरा इस हफ्ते का प्लान था, जो मैं कई बार जाहिर कर चुका हूँ अलग अलग इंटरव्यूज़ में, मैं वो खुलासा करना चाह रहा था इस इस संडे के नॉमिनेशंस में, संडे या मंडे, सॉरी मंडे मंडे के नॉमिनेशंस में I wanted to Bring out in the open what the reality of Vicky and Ankita क्या कर कर क्या रहे हैं, अब इनका नया क्या चल रहा है, इनका नई चुगली क्या चल रही है इनकी। So I think that's what my plan was. और जो जिस तरह से ईशा और अंकिता के रिश्ते में जो तनाव थी, वो तनाव भी मैं आगे लाना चाह रहा था और किस तरह से अंकिता उसको छिपा के अपना जो पुराना तरीका था, अपना रिश्ता था, वो क्या रीज़न था, जो बोलते हैं ना एक तरह एक एक सेइंग है इंग्लिश में, you scratch my back and I scratch yours, तो वो जो चीज़ जो उनके बीच में चल रही थी वो भी मैं सामने लाना चाह रहा था। और जैसे कि आपने देखा कि पिछले कुछ हफ्तों में मल्टीपल नॉमिनेशंस करने के के मौके मिल रहे थे, तो I think वो भी मैं उसका फ़ायदा उठा के चारों को नॉमिनेट करना चाह रहा था।
जी। अ, आपके निकलने के पीछे किसका हाथ हो सकता है और कहीं न कहीं आपको ये लगता है कि आपकी जगह किसी और को किसको निकलना चाहिए था?
बिल्कुल, अ, पहली बात तो ये सब जानते हैं कि मेरे अ, मेरे नॉमिनेट होने के पीछे तो विकी का ही हाथ है और मेरे हिसाब से मेरे हिसाब से और भी बहुत सारे अनडिज़र्विंग लोग हैं जो अभी भी घर में टिके हुए हैं।
जी।
जो सबसे पहला विकी है, जो मुझे लगता है डिज़र्विंग बिल्कुल भी नहीं है शो में रहने का, एंड उसके साथ साथ समर्थ, उन दोनों को पहले निकलना चाहिए, उसके बाद Isha, Ankita, they should be out of the house first.
Munawar के बारे में क्या कहना चाहेंगे? मुनावर का गेम आपको कैसा लग रहा है?
मुनव्वर का गेम ऑनेस्टली मैंने ये ज़ाहिर किया है पहले भी कि कहीं ना कहीं uh, वो जो बोलते थे दूसरों को कि आप एक स्लो स्टार्टर रहे हैं, आपका गेम वीक दिखता है, मुझे आपका गेम दिखा ही नहीं है, तो ये चीज़ का काउंटर मैंने सोचना शुरू किया कि गेम होता क्या है। तो मुझे जब तक जहाँ तक समझ में आया कि इस घर में बिग बॉस ने हमेशा रिश्तों को अहमियत दी है, तो मुझे लगता है रिश्ते ही गेम हैं। तो आपके रिश्ते जब तक ऑथेंटिक, रियल और ऑर्गेनिक रहेंगे, ऑटोमेटिकली आपके नंबर्स बढ़ते जाएंगे, आपके लोगों के नंबर्स बढ़ते जाएंगे। तो कहीं ना कहीं आपके लोग जब रहेंगे तो आपकी सेफ्टी बनी रहेगी, क्योंकि लोग आपके पास है, क्योंकि आप पर भरोसा रखते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली विकी और मुनव्वर दोनों शुरुआत से छठे हफ्ते तक नंबर गेम में पड़े हुए थे, तो कहीं ना कहीं उनको भी समझ बहुत देर आई, देर के बाद आई, जबकि अब अब बारहवां हफ्ता शुरू होने वाला है और छठे से बारह मतलब आधे शो के बीच में से उनको समझ में आया कि उनकी गेम एक्चुअली थी रिश्तों के ऊपर। फिर भी मुनव्वर समझ गया इस चीज़ को और वो उस चीज़ से हट गया, मगर विक्की अभी भी उधर ही लगा हुआ है। एंड uh, तो I would say Munawwar की गेम एक स्लो स्टार्टर गेम थी एंड समझ थोड़ी देर से आई about the game of the show.
जी। अ, ईशा और अभिषेक के गेम के बारे में क्या कहना चाहेंगे? कहीं न कहीं राधे भैया बन गए थे अभिषेक, लव एंगल।
क्या है कि अभिषेक बहुत ही इमोशनल इंसान है और उसका हर चीज़ ना एक, वो खुद ही बोलता है कि मैं हर चीज़ में ओवर हूँ, अगर प्यार करता हूँ तो ओवर करता हूँ, गुस्सा करता हूँ तो ओवर करता हूँ, अगर मैं रोता हूँ तो ओवर होता है वो। तो उसने हमेशा ये चीज़ मेंटेन की और हम सब ने ये चीज़ देखी भी है। अनफॉर्चुनेटली उसके इस इस साइड का फ़ायदा उठाया गया है जो ईशा और समर्थ ने किया है, बार बार लगातार उसको पोक किया है ताकि वो उसका साइड निकले। मैंने हर बार कोशिश की है, रिंकू जी ने हर बार कोशिश की है कि वो चीज़ ना निकले, वो साइड उसका ना निकले। तो अनफॉर्चुनेटली ऐसे लोग हैं जो किसी के मेंटल हेल्थ का, किसी के इमोशन का, किसी के जज्बात के साथ खेलना उनको पसंद है।
आप टॉप थ्री में किसे देखते हैं और सलमान सर के बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं किसी को भी टॉप थ्री में अभी फ़िलहाल नहीं देख सकता because बहुत जल्दी है, क्योंकि शो का फॉर्मेट ऐसा है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है और पता चले मैं यहाँ पर तीन नाम लूँ और डबल एविक्शन में दो नाम निकल लिए <laughs> तो फ़ायदा नहीं है टॉप थ्री का नाम लेने का, अभी अभी फ़िलहाल फ़ायदा नहीं है। जब और थोड़ा और नज़दीक आएगा, लास्ट के एक दो हफ्ते रहेंगे, तब मैं आपको बता पाऊँगा कि टॉप थ्री में कौन जा सकते हैं। और सलमान सर के बारे में इतना कहूँगा कि उनके लिए बहुत रिस्पेक्ट है, उनके लिए बहुत प्यार है।
आपके हिसाब thank you sir, thank you so much.
Thank you so much for having me. जी ठीक है।
बोलिए।
तो आप सभी को मेरी तरफ से a very happy new year.
Thank you sir.
Thank you sir, thank you so much.
Thank you, thank you so much.